मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए जो Bihar topper series का संचालन हो रहा है, तो Bihar topper series के सभी वीडियोस आप डेली इस चैनल पे 7 पीएम पे एक नया वीडियो क्लास आपके लिए अपडेट किया जाता है। तो इस समय आप देख सकते हैं या आप कभी भी अपने सुविधा के अनुसार क्लासेस को देख सकते हैं, क्योंकि सभी वीडियोज क्लास होते हैं। तो चलिए इस सीरीज को आगे बढ़ाएंगे और आज हम लोग जानते हैं इस सीरीज में सैंपल पेपर सह प्रैक्टिस की चर्चा हम लोग करते आ रहे हैं। पीछे मैं आपको फिजिक्स से सिर्फ हमने महत्वपूर्ण प्रश्न की चर्चा किए थे, आपका सोशल साइंस का क्लास हो चुका है, मैथ का कल क्लास हुआ था। आज हम लोग आपके विज्ञान के सैंपल पेपर सह प्रैक्टिस सेट जो मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए जारी किया गया है उसकी चर्चा करेंगे और पूरे विस्तार से समझेंगे। कोई भी प्रश्न आप पढ़े हो या नहीं पढ़े हो, विज्ञान का कौन सा उत्तर होगा, क्यों होगा, पूरे विस्तार से हम लोग डिटेल में समझेंगे। क्लास अगर अंत तक देखते हैं तो क्लास में आपको सभी प्रश्न याद हो जाएगा। इसके साथ साथ चूंकि यह सैंपल पेपर सह प्रैक्टिस सेट है तो यहाँ से खूब प्रश्न मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में देखने को आपको मिलेंगे। मैं शुरू में ही बता दिया हूं कि Bihar topper series की शुरुआत इस साल थोड़ा सा लेट से हुआ है, लेकिन अंतिम समय में अंतिम सिर्फ हम लोग गेस प्रश्न की चर्चा कर रहे हैं जो इस साल के लिए संभावित है। तो देखिए यहाँ पे सैंपल पेपर सह प्रैक्टिस सेट कुछ इसी रूप में लंच किया गया। आप जानते हैं साइंस का 80 मार्क्स का एग्जाम होता है, 20 मार्क्स का प्रैक्टिकल का एग्जाम होता है। प्रैक्टिकल का कॉपी आपको बनाना होता है, कैसे बनाते हैं प्रैक्टिकल का कॉपी वो मैं आपको पीछे सिखा चुका हूं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियोज आप देख लीजिएगा। चलिए आज साइंस के सैंपल पेपर सह प्रैक्टिस सेट की शुरुआत करते हैं। Bihar topper series के सभी क्लास महत्वपूर्ण है, कोई भी क्लासेज आपका छूटा होगा तो नीचे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, मैं लिंक दे दिया हूं, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए कुछ आपके लिए निर्देश दिया गया कैसे कैसे प्रश्न को सॉल्व करेंगे। आगे कहा जा रहा है वस्तुनिष्ठ प्रश्न है 1 से 80 तक। यहाँ पे देख लीजिए ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, कह रहा है इसमें से किसी भी 40 प्रश्न का जवाब आपको ओएमआर सीट पे देना है। यहाँ पे ओएमआर सीट है नहीं तो आपको नीचे कमेंट बॉक्स समझिए आपका ओएमआर सीट है, वहां पे कमेंट करते चलिएगा। प्रत्येक का आंसर नहीं मालूम होगा तो याद करते चलिएगा। जो भी प्रश्न का आंसर आपको नहीं मालूम है, अगर गलत होता है तो उस प्रश्न का आंसर मैं सही बताऊंगा, याद करते चलना है। चलिए पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, कोई इधर उधर की बात नहीं, सीधे प्रश्न और उत्तर पे फोकस रहेंगे। पहला नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए आपसे क्या कहा जा रहा है कि 1 मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता होगी। चलिए जल्दी से बताएंगे सभी विद्यार्थी कि 1 मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता क्या होगी। देखते हैं सबसे पहले कौन स्टूडेंट्स कमेंट बॉक्स में इसका सही आंसर देता है। जल्दी से सभी विद्यार्थी कमेंट कीजिए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। डेली 7 पीएम शाम पे क्लास ज्वाइन कीजिए और इस समय आप लाइव चैट ओपन रहेगा, क्लास को देख सकते हैं, कभी भी क्लास को आप देख लीजिएगा। चलिए जितने भी हमारे तूफानी लाल विद्यार्थी पहले प्रश्न का सही आंसर कमेंट किए हैं कि गुरुजी ऑप्शन बी एक डायप्टर, आपका चला आंसर बिल्कुल सही है। बउआ टाइप प्रश्न था। देखिए यहाँ पे उत्तल लेंस है, यहाँ पे फोकस दूरी दिया गया है, फोकस दूरी कितना है 1 मीटर है। देख लीजिए कह रहा है 1 मीटर फोकस दूरी वाले, तो उत्तल लेंस है तो यहाँ पे क्या होगा प्लस में उत्तल लेंस की फोकस दूरी प्लस में अवतल लेंस की फोकस दूरी माइनस में। चिन्ह परिपाटी का लाइट चैप्टर में काफी महत्वपूर्ण योगदान होता है। अगर चिन्ह परिपाटी का आप ध्यान नहीं रखेंगे तो माइनस एक आपका आंसर होगा जो गलत हो जाएगा। अब हम जानते हैं लेंस की क्षमता कैसे निकालते हैं सर, तो P बराबर वन बटा में F। बिल्कुल विस्तार से मैं शुरू में बोल दिया, समझेंगे कोई दिक्कत नहीं होगा। इसके आसपास भी प्रश्न आएगा तो आपसे गलत नहीं होगा, बराबर वन डाई आफ्टर प्लस में। तो क्लियर आपको समझना है, ऐसे आप पढ़े होंगे कि एक डाई आफ्टर उस लेंस की क्षमता होता है जिसका फोकस दूरी एक मीटर होता है। तो बउआ टाइप प्रश्न था, ऑप्शन बी। चलिए मैं पूरा विस्तार से आपको समझा रहा हूं ताकि एग्जाम में आपको कोई भी दिक्कत नहीं हो, इसके आसपास भी प्रश्न आए तो आपको गलत नहीं करना है। आगे बढ़ेंगे सर, बात करते हैं आपके दूसरे नंबर प्रश्न की। यहाँ पे आपके सामने दूसरा नंबर प्रश्न शो हो चुका है। कह रहा है मानव नेत्र के लिए दृष्टि का अस्थायित्व होता है। चलिए आंसर दीजिए, नहीं मालूम है तो सभी प्रश्न का सही उत्तर मैं बता रहा हूं, याद करते चलिएगा। मानव नेत्र के लिए दृष्टि का अस्थायित्व कितना होता है सर, प्रश्न यही पूछा जा रहा है। तो एक बट्टा दस सेकंड, काफी शानदार। अस्थायित्व मतलब कि कितना देर तक हम किसी वस्तु को बिना पलक झपकाए, ऐसे तो हम अपने इच्छा से पूछ रहा है, ऐसे अपनी इच्छा से हम काफी देर तक देख सकते हैं, लेकिन अस्थायित्व मतलब कितना देर एक सामान्य नेत्र जो है फोकस कर पाता है, तो एक बट्टा दस सेकंड, ऑप्शन ए सही आंसर कर देंगे। चलिए उम्मीद कर रहा हूँ क्लियर आप समझते चल रहे हैं। साइंस और मैथ बिल्कुल आपको समझना चाहिए। तीसरा नंबर प्रश्न देखिए आपके स्क्रीन पे है। प्रश्न आपसे क्या पूछा जा रहा है, इस दृष्टि दोष के निवारण के लिए अवतल लेंस का प्रयोग होता है। इस दृष्टि दोष के निवारण के लिए हम लोग अवतल लेंस के चश्मे का प्रयोग करते हैं, यही प्रश्न पूछा जा रहा है। अगर आप मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार चैप्टर पढ़े होंगे तो कहेगा सर बउआ टाइप प्रश्न है, निकट दृष्टि दोष। काफी शानदार, काफी विद्यार्थी मैं देख रहा हूं कमेंट बॉक्स में कमेंट कर रहे हैं। डेली सेवन पी एम पे शाम में क्लास ज्वाइन कीजिए और इस समय आकर लाइव चैट में आंसर देने का प्रयास कीजिए, और नहीं मालूम है तो इसे याद करते चलिएगा। काफी तूफानी लाल विद्यार्थी तूफान मचाते हुए कमेंट किए हैं कि सर तीसरा का ऑप्शन भी है, निकट दृष्टि दोष में हम लोग अवतल लेंस के उचित फोकस दूरी वाले चश्मे का प्रयोग करते हैं, तो ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। चौथा नंबर प्रश्न देखिए, दूरदृष्टि दोष आ गया। कह रहा है दूरदृष्टि वाले मनुष्य के चश्मे में होता है। प्रश्न देखिए कितना भी घुमाए लेकिन प्रश्न वही पूछ रहा है कि दूरदृष्टि दोष का निवारण किस लेंस के चश्मे से हम लोग करते हैं, तो वही कह रहा है दूरदृष्टि वाले मनुष्य के चश्मा अगर बनवाएगा तो उसमें कौन सा लेंस का प्रयोग होता है, प्रश्न यही पूछा जा रहा है सर। तो उत्तल लेंस, बउआ टाइप ऑफ प्रश्न हो गया। यहाँ पे देखिए दोनों आ गया। अगर आपसे पूछेगा कि यहाँ पे निकट दृष्टि दोष में तो अवतल लेंस, दूरदृष्टि दोष में तो उत्तल लेंस। काफी शानदार। चलिए आगे बढ़ेंगे, पांच नंबर प्रश्न कह रहा है प्रश्न आपसे लघु पथन के समय, देखिए सैंपल, ये सैंपल पेपर सह प्रैक्टिस सेट है तो सभी प्रश्न याद करते चलिएगा। लघु पथन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान, लघु पथन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान क्या होता है, प्रश्न यही पूछा जा रहा है। तो पांच नंबर प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन सी, बहुत अधिक बढ़ जाता है। लघु पथन आप समझ रहे हैं, शॉर्ट सर्किट की बात किया जा रहा है तो शॉर्ट सर्किट में क्या होता है, बहुत अधिक बढ़ जाता है, और ओवरलोडिंग में क्या होगा, ज्यादा लोड होगा तो कम हो जाता है, बहुत कम हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, छठा नंबर प्रश्न कह रहा है आपसे गोबर गैस एक प्रकार की है। देखते हैं कितने विद्यार्थी इस प्रश्न का सही से उत्तर दे पाते हैं। गोबर गैस एक प्रकार की क्या है सर, प्रश्न यही अपने से पूछा जा रहा है। तो अगर आप टेंथ के विद्यार्थी हैं तो कहिएगा सर काफी आसान प्रश्न था, ऑप्शन बी बायोगैस। काफी शानदार।
बायोगैस, गोबर गैस को क्या बोलते हैं? बायोगैस। बायोगैस को क्या बोलते हैं? गोबर गैस। चलिए बिल्कुल आसान प्रश्न था, प्रश्न एग्जाम में इसी लेवल के आएंगे, आपको कोई भी प्रश्न गलत नहीं करना है। जल्दी जल्दी आंसर दीजिए, नहीं मालूम है तो याद करते चलिए, समय का भी ख्याल रखना है। डेली सेवन पी एम पे क्लास ज्वाइन कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, डेली आपके लिए इसमें क्लास अपडेट किया जाएगा। सात नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, कैगा नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में है? कैगा नाभिकीय विद्युत संयंत्र, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है इस साल की बोर्ड परीक्षा के लिए। कह रहा है कैगा नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में है गुरुजी, प्रश्न यही पूछा जा रहा है, तो कर्नाटक में है। काफी शानदार, ऑप्शन बी को सही आंसर कर देना है। आगे बढ़ते हैं सर आठ नंबर प्रश्न। प्रश्न अपने से कह रहा है किसी वस्तु का आवर्धित प्रतिबिंब बनता है। किसी वस्तु का आवर्धित प्रतिबिंब कहाँ बनता है? सभी वीवीआई प्रश्न है, कई बार पूछे गए प्रश्न है, इसको बिहार बोर्ड हमेशा पूछते रहता है आठ नंबर प्रश्न को। मैं देख रहा हूं कमेंट बॉक्स में काफी विद्यार्थी सात नंबर प्रश्न तक बिल्कुल सही से उत्तर देते हुए आ रहे हैं, तो आपको भी सभी प्रश्न का सही से उत्तर देना है। नहीं मालूम है तो याद करते रहिएगा, क्योंकि अब एग्जाम में कम समय है तो कोई उधर उधर की बात नहीं, सीधे प्रश्न और उत्तर पे फोकस रहेंगे। किसी वस्तु का आवर्धित प्रतिबिंब बनता है, अर्थात किसी वस्तु का, देखिए हम लोग कल मैथ की चर्चा कर रहे थे तो वहाँ पे हम लोग पर्याप्त समय ले रहे थे क्योंकि उसको सॉल्व करना था, मैं आपको समझा भी रहा था। लेकिन यहाँ पे भी जो जो समझाने वाला प्रश्न है, जो मैथ टाइप ऊपर जैसे न्यूमेरिकल मिला था, हम लोगों ने सॉल्व किया। आगे अब इसमें क्या है कि किसी वस्तु का आवर्धित प्रतिबिंब बनाता है, तो सीधे सीधे अगर आप पढ़े होंगे तो आपको याद होगा अवतल दर्पण से, बिल्कुल सही, तो ऑप्शन ए सही आंसर कर देना है। आगे बढ़ते हैं नौ नंबर प्रश्न। देखिए नौ नंबर प्रश्न पिछले क्लास में भी शायद मैं आपको बताया था, कह रहा है हजामत बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। अब देखिए जो प्रश्न रिपीट करेगा पिछले क्लास से उसको तो देखते देखते आपको उत्तर कमेंट कर देना है, वो प्रश्न आपको याद कर लेना चाहिए, उसको आपको किसी भी हाल में गलत नहीं करना है। तो हजामत बनाने के लिए कौन सा दर्पण का प्रयोग करते हैं, तो मैं बताया था पिछले क्लास में कि हजामती दर्पण को अवतल दर्पण को बोलते हैं, तो ऑप्शन बी काफी शानदार, नौ का हो जाएगा ऑप्शन बी। काफी विद्यार्थी मैं देख रहा हूं सही से आंसर कमेंट करते चले, अंत तक बने रहिएगा। इसमें पूरे साइंस, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो सभी से प्रश्न मिलेगा, क्योंकि सैंपल पेपर सह प्रैक्टिस सेट है, मॉडल पेपर के जैसा इसे तैयार किया गया है। आगे बढ़ते हैं दस नंबर प्रश्न। कह रहा है प्रश्न आपसे कि निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का उपयोग होता है। देखिए प्रश्न कितना एक ही प्रश्न को बार बार घुमाया जा रहा है कि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है कि नहीं। जैसे ही निकट दृष्टि दोष आएगा वैसे ही अवतल लेंस आपके दिमाग में आ जाना चाहिए, जैसे ही दूर दृष्टि दोष आए वैसे ही आपके दिमाग में उत्तल लेंस आना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो ये दस नंबर प्रश्न का सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी। जो विद्यार्थी ऑप्शन बी कमेंट किए हैं आपका आंसर बिल्कुल सही है, प्रश्न वही है घुमा रहा है। अब देखिए ग्यारह नंबर प्रश्न आपसे क्या पूछा जा रहा है, कह रहा है लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या है। तो मैं बताया कि फोकस दूरी के व्युत्क्रम होता है लेंस का क्षमता P बराबर वन बटा एफ, और इसे हम लोग मीटर इनवर्स या इसे ही डाइऑप्टर, इसका जो होता है एसआई मात्रक डाइऑप्टर बोलते हैं। तो ऑप्शन ए पे दिया गया है, तो यही आपको सही कर देना है। ग्यारह का सही आंसर क्या हो जाएगा?
ऑप्शन ए। चलिए आगे बढ़ते हैं सर, बारह नंबर प्रश्न करें आपसे, प्रकाश के किरणों के समूह को कहते हैं। देखिए कितना शानदार प्रश्न है, प्रकाश के किरणें के किरणों के समूह को क्या कहते हैं, प्रश्न अपने से यही पूछा जा रहा है। तो जो भी विद्यार्थी कह रहे हैं कि सर इसका सही आंसर है ऑप्शन बी किरण पुंज कहते हैं, आपका चला आंसर बिल्कुल सही है। आप इस साल 2023 बोर्ड परीक्षा में तूफान मचाने जा रहे हैं। नहीं मालूम था कोई चिंता लेने की बात नहीं, याद कर लीजिए प्रकाश के किरण के समूह को किरण पुंज कहते हैं। प्रकाश स्रोत तो जिससे प्रकाश निकलता है, पिछले क्लास में पढ़े थे। प्रदीप्त वस्तु आप जानते होंगे, प्रकीर्णन प्रकाश का तो आप परिचित हैं इससे। चलिए तेरह नंबर प्रश्न कह रहा है किसी माध्यम में छोटे छोटे कणों के निलंबन को कहा जाता है। चलिए देखते हैं कितने विद्यार्थी तेरह नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही से उत्तर सबसे पहले कमेंट कर पाते हैं। कह रहा है किसी माध्यम में छोटे छोटे कणों के निलंबन को कहा जाता है, क्या कहा जाता है गुरुजी, प्रश्न यही पूछ रहा है, तो कोलाइड। काफी शानदार। चलिए आंसर देते रहिएगा, काफी विद्यार्थी मैं देख रहा हूं आंसर दे रहे हैं, जल्दी जल्दी सभी विद्यार्थी आंसर देंगे, इधर उधर की कोई बात नहीं, सीधे प्रश्न उत्तर पे फोकस रहना है क्योंकि एग्जाम में काफी कम समय है। और आप जानते हैं टॉपर बनने का मूल मंत्र क्या है, अगर आपको टॉपर बनना है तो पढ़ना तो पड़ेगा, बस यही एक मूल मंत्र है जो आपको टॉपर बनाएगा, आपको ज्यादा से ज्यादा पढ़ना होगा। चलिए क्या कर रहा है, किसी माध्यम में छोटे छोटे कणों के निलंबन, तो कोलाइडी निलंबन आप पढ़े होंगे। आगे बढ़ते हैं चौदह नंबर प्रश्न देखते हैं, चौदह नंबर प्रश्न के कितना आंसर आता है सही सही, क्योंकि काफी शानदार प्रश्न है चौदह नंबर प्रश्न और काफी लॉजिकल प्रश्न है, कॉन्सेप्ट पे बेस्ट प्रश्न है। अगर आप कॉन्सेप्ट को सीखे होंगे तो इस प्रश्न का सही उत्तर आप दे पाएंगे आसानी से। प्रश्न कह रहा है सर अपने से कि मानव शरीर का प्रतिरोधक होता है, जल्दी से बताइए मानव शरीर का प्रतिरोध कितना होता है, यही आपसे पूछा जा रहा है। देखिए कितना शानदार प्रश्न है। तो चौदह नंबर प्रश्न का जो भी विद्यार्थी कमेंट कर रहे हैं कि गुरुजी ऑप्शन डी आपका चला आंसर बिल्कुल सही है, 200 से 300 कैसे हो गया, तो यहाँ पे देखिए अब ध्यान से मैं आपको समझा दे रहा हूँ, आपको थोड़ा सा भी इसमें आउट नहीं रखना है। हम लोग जानते हैं मानव शरीर का प्रतिरोध आप पढ़े होंगे कितना होता है, कहेगा सर तीस हजार ओम। देखिए इसमें हजार में कुछ भी था नहीं था, तो थोड़ा सा आपको लॉजिक लगना था। मानव शरीर का सामान्यतः प्रतिरोध कितना होता है, तीस हजार ओम, ये आपको याद रखना है, लगभग तीस हजार ओम होता है। लेकिन जैसे ही हमारा मानव शरीर का चर्म जो है, अर्थात कि चमड़ा जो है वो गीला हो जाएगा, ये भी आपको याद रखना है, वैसे ही हमारे शरीर का प्रतिरोध हो जाता है दो सौ से तीन सौ ओम। तो वही ये पूछा था कि अगर पूछे सीधे सीधे चर्म गीला होने पे तो दो सौ से तीन सौ ओम। तो उम्मीद कर रहा हूँ इस प्रश्न का जवाब समझ चुके हैं। मानव शरीर का प्रतिरोध तीस हजार ओम होता है लगभग, लेकिन अगर चर्म हमारा गीला हो जाए, चमड़ा गीला हो जाए तो दो सौ से तीन सौ ओम हो जाता है। काफी शानदार, उम्मीद कर रहा हूँ क्लियर अब आप समझ चुके हैं। प्रश्न आएगा आपको गलत नहीं करना है एग्जाम में। आगे बढ़ेंगे पंद्रह नंबर प्रश्न कह रहा है प्रश्न आपके स्क्रीन पे, जल्दी से पढ़िए। और ये थोड़ा न्यूमेरिकल टाइप प्रश्न है लेकिन आसान टाइप प्रश्न है, क्योंकि एक मार्क्स वाले प्रश्न कितना हार्ड आपसे पूछ सकता है। चलिए जल्दी से आंसर देंगे सभी विद्यार्थी। पंद्रह नंबर प्रश्न का सही आंसर क्या होगा? किसी बल्ब में दो 20 वोल्ट पर 2 एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है तो फिलामेंट का प्रतिरोध क्या होगा? प्रश्न यही पूछा जा रहा है, फिलामेंट का प्रतिरोध बताना है। अब चलिए इसको सॉल्व करते हैं हम लोग, क्योंकि इस पे देखिए न्यूमेरिकल टाइप प्रश्न है, इसमें कोई भी अंक बदल के पूछे या दो मार्क्स में पूछे, आसानी से आपको इसको सॉल्व कर देना है। अब क्या कर रहा है कि प्रतिरोध, अर्थात कि अपने से क्या पूछा है गुरुजी, तो पूछ रहा है आर, आर बराबर क्या होता है। अब बताइए आप, आर बराबर क्या होता है? कहिएगा विभवांतर भी बटा में आई। अब भी तो भी है यही विभवांतर 220 वोल्ट, यहाँ पे देख लीजिए तो 220 यहाँ पे हो जाएगा। आई धारा तो कितना की धारा प्रवाहित हो रहा है, 2 एम्पियर, तो नीचे 2 हो जाएगा, कटा देंगे 110। प्रतिरोध का ऐसा ही मात्रक ओम कहाँ पे है सर, बी पे है। काफी शानदार, ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही आंसर हो गया। उम्मीद कर रहा हूं क्लियर आप समझ चुके हैं। ऐसे कुछ भी अंक बदल के पूछेगा एग्जाम में आप गलत नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पे देखिए बराबर वी बटा आई, विद्युत चैप्टर का एकदम आसान फॉर्मूला है, ओम के नियम में आप पढ़े होंगे तो इससे आप निकाल लेंगे जो भी प्रतिरोध, या आई पूछे भी पूछे, कुछ भी इस फॉर्मूला पे बैठा के निकाल सकते हैं। सोलह नंबर प्रश्न देखिए कितना शानदार प्रश्न पूछा गया है। सोलह नंबर प्रश्न काफी शानदार है। प्रश्न आपसे कह रहा है कि आर ओम प्रतिरोध वाले एन प्रतिरोधों को समांतर क्रम में जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध होगा। देखते हैं कितने विद्यार्थी इसका सही से उत्तर दे पाते हैं। जल्दी से आंसर आना चाहिए कमेंट बॉक्स में सभी स्टूडेंट्स का एक साथ तूफान मचाते हुए सभी तूफानी लाल विद्यार्थी एक साथ आंसर कमेंट करेंगे। कह रहे आर ओम प्रतिरोध वाले एन प्रतिरोधों का समांतर क्रम, इसी पे डिसाइड होगा आंसर। देखिए क्या कह रहा है, समांतर क्रम में जोड़ने पर क्या प्रतिरोध होगा। तो जो भी छात्र कमेंट बॉक्स में कह रहे हैं कि गुरुजी इसका सही आंसर है आपका सोलह का ऑप्शन कहा गया ए, बिल्कुल सही, आपका आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन ए। क्यों होगा? क्योंकि सर समांतर क्रम में पूछ रहा है और समांतर क्रम में क्या होता है, वन बटा आर बराबर आप पढ़े होंगे वन बटा आर वन प्लस में वन बटा are two plus में वन बटा आर थ्री, यही होता है समांतर क्रम में। उम्मीद कर रहा हूं क्लियर आप समझ पा रहे हैं। तो इसमें आप इसको ऐड कीजिएगा, एन प्रतिरोध है आर ओम का तो फिक्स है कितना होगा, आर बटा में एन होगा, कोई डाउट नहीं। और वहीं यहाँ पे अगर दूसरा प्रश्न पूछ दे, समांतर क्रम के जगह पे पूछे अगर आपसे श्रेणी क्रम, क्या पूछेगा सर, श्रेणी क्रम पूछता तब आंसर क्या होता, तब जो विद्यार्थी करें सी होता तो बिल्कुल, अगर श्रेणी क्रम पूछता तो एन आर हो जाता है, क्योंकि आप जानते हैं श्रेणी क्रम में क्या होता है, आर बराबर R one plus R two plus R three. तो क्लियर समझना है, सेम प्रश्न श्रेणी क्रम में भी पूछा जाता है तब सी आंसर करते हैं एन आर, क्योंकि इसको जोड़ेंगे तो आर प्रतिरोध एन है तो एन बार जोड़ेंगे तो एन इंटू आर हो जाएगा। और यहाँ पे समांतर क्रम पूछा तो वन बटा आर बराबर वन बटा आर वन प्लस वन बटा आर टू प्लस वन बटा आर थ्री होता है तुल्य प्रतिरोध, तो आर बटा में एन अर्थात कि ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही आंसर करेंगे। चलिए क्लियर समझिएगा, जहां पे समझने वाला प्रश्न होगा पूरे विस्तार से मैं आपको समझाऊंगा ताकि इसके आसपास भी प्रश्न आए तो आपसे गलत नहीं हो। अब सत्रह नंबर प्रश्न देखिए क्या कर रहा है, कह ओम का नियम निहित है। ओम का नियम काफी महत्वपूर्ण है, वीवीआई है इस साल के लिए। ओम का नियम आपको याद कर जाना है। कह रहा है कि ओम का नियम इसमें किसमें निहित है सर, तो ओम का नियम क्या कहता है कि किसी चालक के सिरों के बीच प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा उस चालक के बीच के विभवांतर के सीधा समानुपाती होता है सर, अर्थात कि भी समानुपाती होता है आई। काफी शानदार, भी समानुपाती आई। तो समानुपात का साइन हटाने के लिए हम एक नियतांक लेते हैं, तो भी बराबर आर आई या I R कहाँ पे है देख रहे हैं, तो यहाँ पे है ऑप्शन बी पे। बउआ टाइप प्रश्न हो गया। अगर ओम का नियम आप पढ़े होंगे तो सत्रह का हो जाएगा ऑप्शन बी। काफी शानदार। आगे बढ़ेंगे सर, अठारह नंबर प्रश्न की बात करेंगे। क्लियर समझते चलना है, मैथ साइंस में कोई रटना ज्यादा नहीं पड़ता है, समझते चलिएगा तब याद कीजिएगा तो आसानी से याद हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अठारह नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। प्रश्न कह रहा है विद्युत धारा की प्रबलता का एसआई मात्रक। अंत तक बने रहिए, यहाँ से सीधे सीधे प्रश्न आएंगे एग्जाम में, क्योंकि ये सैंपल पेपर सह प्रैक्टिस सेट है। विद्युत धारा की प्रबलता का एसआई मात्रक या विद्युत धारा का एसआई मात्रक पूछे, कोई टेंशन लेने की बात नहीं। काफी विद्यार्थी मैं देख रहा हूं अठारह का एक कमेंट किए हैं, आपका चला आंसर बिल्कुल सही है, एम्पियर। विद्युत धारा की प्रबलता या विद्युत धारा कुछ भी पूछेगा तो एम्पियर ही आपको याद रखना है, कोई कंफ्यूजन नहीं रखना है। ये नहीं कि विद्युत धारा पढ़े थे सर प्रबलता नहीं पढ़े थे, दोनों बात सेम है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा आंसर। और विद्युत धारा की प्रबलता एम्पियर, विद्युत धारा मतलब आई इलेक्ट्रिक करंट, तो आई बराबर क्या होता है क्यू बटा टी। मैं पूरा बता दे रहा हूं ताकि इससे आसपास भी कोई प्रश्न आए तो गलत नहीं करना चाहिए आपको। इसको हम लोग एम्पियर में व्यक्त करते हैं। और कुछ हम लोग जानकारी में दे दूं विद्युत धारा के बारे में, तो इसे ए मीटर से मापते हैं, ये भी आपको याद रखना है। पूछता है विद्युत धारा किससे मापते हैं, तो ए मीटर से सर मापते हैं। ये कौन सी राशि है, ये भी प्रश्न पूछ दे तो अदिश राशि है। चलिए काफी शानदार, उम्मीद कर रहा हूं आप समझ चुके हैं। पूरा मैं प्रश्न बता दिया विद्युत धारा से, कोई दिक्कत नहीं होगा। विद्युत धारा को का सही मात्रक पूछा था तो एम्पियर, आई बराबर विद्युत धारा बराबर क्यू बटा टी, आवेश बटा समय, इसे एम्पियर ए से व्यक्त करते हैं, ए मीटर से मापते हैं, अदिश राशि है। चलिए पूरा हम लोग डिटेल में समझ लिए। आप देखिए उन्नीस नंबर प्रश्न क्या कह रहा है आपसे। प्रश्न अपने से पूछा है कि विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को क्या कहते हैं। जल्दी से बताएंगे सभी विद्यार्थी, इसमें से कौन सा युक्ति, कौन सा डिवाइस है, युक्ति का मतलब कौन सा डिवाइस है जो विद्युत धारा उत्पन्न करता है, यही प्रश्न पूछा जा रहा है आपसे। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा जनित्र। जो भी प्रश्न का आंसर मालूम है आपको कमेंट करते चलिए, नहीं मालूम है तो याद करते चलिएगा। जनित्र इलेक्ट्रिक जनरेटर, जनित्र आप समझ रहे हैं जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है। अगर जनित्र की आप परिभाषा पढ़े होंगे तो ये हो जाएगा। गैल्वेनोमीटर भी आपको पढ़ना है, ए मीटर अभी मैंने बताया जो विद्युत धारा को मापता है, मोटर भी आपको पढ़ना है, आगे मिलेगा प्रश्न। तो जनित्र क्या है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने की युक्ति है, तो विद्युत धारा इसी से उत्पन्न होता है, जनित्र से इलेक्ट्रिक जनरेटर। आगे बढ़ते हैं, डिटेल में समझते चलिएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा एग्जाम में। अगर आप सिर्फ अंत तक देखते हैं तो आपको सुनते सुनते मेरी आवाज आपको कान में आपका याद हो जाएगा, प्रश्न आपको याद आ गया कि हाँ ये हम लोग क्लास में चर्चा किए थे, सर ने यही आंसर बताया था, तो यही होगा। इसलिए प्रतिदिन सेवन पी एम पे क्लास ज्वाइन कीजिए।
आगे बढ़ते हैं, 20 नंबर प्रश्न की बात करते हैं। कह रहा है चला निर्गत किरण एवं अभिलंब के बीच के कोण को क्या कहेंगे? बउआ टाइप प्रश्न है, सभी टेंथ के विद्यार्थी आप तो तूफानी लाल बन चुके हैं, जल्दी से इसका आंसर कमेंट करेंगे तूफान मचाते हुए कि निर्गत किरण एवं अभिलंब के बीच के कोण को कहते हैं। देखते हैं विद्यार्थी कितने, आज जितना भी हम लोग प्रश्न चर्चा करेंगे उसमें पूरा में पूरा हंड्रेड परसेंट स्कोर करके जाते हैं। काफी विद्यार्थी पिछले टेस्ट में देखा सेवेंटी प्लस अस्सी में किए थे, कल के मैथ के टेस्ट में काफी विद्यार्थी 40 प्रश्न में आपको विस्तार से सिखाया था, उसमें काफी विद्यार्थी का 38 प्लस था। तो जैसे ही क्लास खत्म होगा अपने नाम के साथ नीचे कमेंट बॉक्स में आप बताते चलिएगा, इस हमें भी पता चलता है कि कौन कौन हमारे तूफानी लाल विद्यार्थी डेली क्लास को करते हैं कि आपका कुल कितना प्रश्न सही हुआ। तो निर्गत किरण अभिलंब के बीच के कोण को क्या कहते हैं सर? और काफी विद्यार्थी पूछ रहे हैं पीछे के क्लास से देखिए आपको छूटा है, Bihar topper series का पूरा कवर कर लेंगे, इससे बाहर कोई प्रश्न नहीं आएगा। मैं प्लेलिस्ट बना दिया हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यहाँ पे प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइएगा और वहां पे आपको मिल जाएगा Bihar topper series 2023, या लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ, चेक कीजिएगा। वहाँ पे हो सकता है Whatsapp Group का लिंक हो, टेलीग्राम का लिंक हो, तो वहां से भी आप ज्वाइन हो सकते हैं। तो निर्गत किरण और अभिलंब के बीच के कोण को क्या कहेंगे सर? काफी विद्यार्थी आंसर कमेंट किए हैं निर्गत कोण, बिल्कुल सही, ऑप्शन सी हो जाएगा सर इसका आंसर। काफी शानदार, ऑप्शन सी सही आंसर है। देखिए निर्गत किरण और अभिलंब के बीच तो निर्गत कोण हो जाएगा, वहीं आपके आपतित किरण और अभिलंब के बीच तो आपतन कोण, परावर्तित किरण और अभिलंब के बीच तो परावर्तन कोण। तो काफी शानदार निर्गत कोण, काफी आसान प्रश्न था। आगे बढ़ते हैं 21 नंबर प्रश्न, किसी का गलत नहीं होना चाहिए। 21 नंबर प्रश्न में अभी ऊपर आपको विस्तार से बता रहा था, जल्दी से बताइए, वही प्रश्न देखिए रिपीट हो गया, मैं बोला वैसे प्रश्न खूब आते हैं। तो 21 नंबर प्रश्न है, धारा मापने के यंत्र को कहते हैं। धारा मापने के यंत्र को क्या कहते हैं सर? प्रश्न यही पूछा जा रहा है। तो जो भी विद्यार्थी कह रहे हैं कि सर इसे कहते हैं आ मीटर, अभी आपने ऊपर बताया, तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। आ मीटर से हम लोग विद्युत धारा मापते हैं, वोल्ट मीटर से विभवांतर मापते हैं, कूलॉम से आप जानते हैं कूलॉम किसका सही मात्रक है, आवेश का, एम्पियर तो विद्युत धारा का। तो चारों ऑप्शन आपको समझ में आ गया। आ मीटर से विद्युत धारा मापेंगे, वोल्ट मीटर से विभवांतर, कूलॉम्ब आपका ऐसा ही मात्रक है आवेश का, एम्पियर विद्युत धारा का मात्रक है। क्लियर, पूरा ऑप्शन आपको याद करते चलना है, रटते चलिए, एग्जाम में काफी कम समय है। आगे बढ़ते हैं सर 22 नंबर प्रश्न कह रहा है डायनेमो से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है। कोई इधर उधर की बात नहीं, कमेंट बॉक्स में सिर्फ आंसर आना चाहिए। आप देखिए 7 बजे से पहले भी क्लासेस के लिए यहाँ पे चैट ओपन रहता है, तो उस समय आकर आप कोई भी बात करना हो कर सकते हैं। अभी जब क्लास चल रहा है तो हम लोग का प्रयास होता है कि कम समय में आपके लिए मैक्सिमम प्रश्न की चर्चा करें और सिर्फ संभावित प्रश्न इस साल के लिए, इसीलिए आपके लिए वीडियो क्लास लाया जाता है ताकि आपका एक मिनट भी समय इधर उधर व्यर्थ ना हो। चलिए डायनेमो से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है जल्दी से बताइएगा, डायनेमो से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है। देखिए मैं आपको हमेशा बताते आ रहा हूं कि आप सिर्फ Bihar topper series की क्लास कीजिए और आपका जो टेक्स्ट बुक है, टेक्स्ट बुक आप समझ रहे हैं, इसमें हम लोग सभी विषय पढ़ेंगे। टेक्स्ट बुक जो भी आपका बुक रखे होंगे साइंस का, सोशल साइंस का, उस बुक को बार बार पढ़िए, क्योंकि बार बार पढ़ेंगे तभी आप टॉपर बनेंगे। तब देखिए आपका कितना अच्छा अंक आएगा, क्योंकि आपके पास इतना ही काफी है टेक्स्ट बुक। और इस सीरीज में जितने मॉडल पेपर आ जाएंगे सभी की क्लास ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव आप कर लेंगे, कॉपी तैयार कर लेंगे, उससे बाहर कोई प्रश्न नहीं आएगा। कि इसी इसी देखिए, क्योंकि इसी रणनीति को अपनाकर पिछले साल भी यहाँ पे क्लासेस चला था, उसके भी पिछले साल काफी विद्यार्थी मैक्सिमम जो आप चैनल पे जाकर शॉर्ट भी आपको लगे, जब भी आप डिमोटिवेट हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और यूट्यूब शॉर्ट वीडियो में जाइएगा इसी चैनल के A r carrier point, और वहां पे आपको मिल जाएगा काफी विद्यार्थियों का वीडियो। उनको देखकर आपको लगेगा कि हाँ जब एक कर सकते हैं। काफी विद्यार्थी जो पिछले साल चार सौ पचास, चार सौ तिरपन नंबर लाए थे इतना ही पढ़ के, तो आपके मन में इससे विश्वास होगा, आत्मविश्वास की जागृति होगी कि हाँ हम भी ऐसा कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। डायनेमो के किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? देखिए अगर आपको कुछ भी पढ़ना है, कोई भी सब्जेक्ट टेंथ की पढ़ना है, जैसे मान लीजिए आपको संस्कृत की तैयारी नहीं है तो संस्कृत में काफी दिन पहले पूरा संस्कृत का चैप्टर 114 तक पढ़ा चुका हूं, उसका भी प्लेलिस्ट मिल जाएगा Bihar board class tenth Sanskrit, वहां से आप संस्कृत की तैयारी कर सकते हैं। कि पूरा पैकेज है इस चैनल पे, फ्री में आप घर बैठे तैयारी कर सकते हैं, कोई भी पेड कोर्स लेने की आवश्यकता नहीं है। चलिए डायनेमो से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है, तो काफी विद्यार्थी मैं देख रहा हूं कमेंट बॉक्स में बता दिए हैं कि सर दोनों धाराएं। आपका आंसर काफी शानदार है, आपका तैयारी भी काफी शानदार हो चुका है। इस साल तूफान मचाने जा रहे हैं जो भी सी वाला कमेंट किए थे ऑप्शन, क्योंकि डायनेमो से किस प्रकार की धारा प्राप्त होगी, दोनों धारा, क्योंकि एक एक होता है डायनेमो जिसे दिष्ट धारा प्राप्त होता है तो उसे दिष्ट डायनेमो बोलते हैं, एक प्रत्यावर्ती धारा वाला भी डायनेमो होता है जिसे प्रत्यावर्ती डायनेमो बोलते हैं, तो इसलिए ऑप्शन सी काफी शानदार। तेईस नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, आवेश का मात्रक है। बउआ टाइप प्रश्न है, अभी मैं इसका ऊपर उत्तर बता रहा था, ध्यान से प्रश्न उत्तर पे फोकस रहेंगे। आवेश का मात्रक क्या है सर, प्रश्न यही पूछा जा रहा है, तो आवेश का मात्रक है कूलम, बिल्कुल सही, ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। वाट किसका मात्रक है, जल्दी से बताइएगा, वाट किसका मात्रक है, कहिएगा विद्युत शक्ति का, काफी शानदार। एम्पियर उसमें से पढ़ लें विद्युत धारा का, वोल्ट तो विभवांतर का या विभव का, चारों ऑप्शन मैं आपको समझा दिया। कूलम तो आवेश का है, ठीक है, ऑप्शन ए सही आंसर है। वाट तो विद्युत शक्ति, एम्पियर तो विद्युत धारा, वोल्ट तो आपका विभव या विभवांतर दोनों का मात्रक वोल्ट ही होता है। चौबीस नंबर प्रश्न की बात करेंगे, कह रहे हैं नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत कौन है। ऊर्जा का स्रोत से तो कोई प्रश्न आपको गलत नहीं करना है, आपके ज्योग्राफी में भी मिल जाता है, इकोनॉमिक्स में भी मिल जाता है, फिर आपके यहाँ पे साइंस में तो है ही। ये नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत ज्योग्राफी में तो पूरा इसका चैप्टर ही है। तो नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत क्या होगा, तो 24 का राइट आंसर है ऑप्शन बी सौर ऊर्जा। ये क्या है, नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है, इसे पुनः प्राप्त, इसका बार बार उपयोग कर सकते हैं। चलिए 25 नंबर प्रश्न करा, एक साधारण प्रिज्म कितने सतह से घिरा होता है। जल्दी से सभी विद्यार्थी आंसर देने का प्रयास करेंगे कि एक साधारण प्रिज्म कितने सतह से घिरा होता है सर, तो इसमें एक मिनट भी आपको समय नहीं लेना है, चार, काफी शानदार, ऑप्शन सी। आगे बढ़ते हैं गुरुजी, 26 नंबर प्रश्न कह रहा है विद्युत बल्ब के फिलामेंट किस तत्व का उपयोग होता है। विद्युत बल्ब के फिलामेंट में किस तत्व का उपयोग होता है, इसमें से किस तत्व से विद्युत बल्ब का फिलामेंट बनाया जाता है, तो टंगस्टन का। ये तो बउआ टाइप प्रश्न, इसमें क्या समझना है, टंगस्टन याद कर लीजिएगा। 27 नंबर प्रश्न का आंसर देने का प्रयास करेंगे सभी स्टूडेंट्स। अभिनेत्र लेंस फोकस दूरी में परिवर्तित किया जाता है। अभिनेत्र लेंस के फोकस दूरी में किसके द्वारा, यहाँ पे सभी आंख के पार्ट है, सभी का कार्य आपको मानव नेत्र वाले चैप्टर में पढ़ना है, तो किसके द्वारा परिवर्तित किया जाता है यही प्रश्न पूछ रहा है। तो पक्ष पक्षांभी मांसपेशियां, इसी में लटका रहता है तो इसी के द्वारा परिवर्तित किया जाएगा। तो ऑप्शन सी हो जाएगा, सिलियरी मांसपेशियां भी कभी कभी रहता है या पक्षांभी, दोनों बात सेम है। अब चलिए यहां से शुरू हो गया आपके केमिस्ट्री का प्रश्न। केमिस्ट्री आपके क्लास टेंथ का अभी तक एग्जाम में भी देखिए इसी रूप में आएगा, पहले फिजिक्स केमिस्ट्री फिर बायो, ऐसे ही सेट अलग अलग रहता है, तो पहले बायो केमिस्ट्री फिर क्रम से प्रश्न पूछे जाते हैं। बिल्कुल एग्जाम वाला फीलिंग आपको आ रहा होगा इस प्रश्न पत्र को, इस मॉडल पेपर सैंपल पेपर सब प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करने में। ध्यान से यहाँ से विस्तार से समझेंगे क्या कह रहा है अट्ठाईस नंबर प्रश्न, अवक्षेपण अभिक्रिया से किस प्रकार का लवण प्राप्त होता है। चलिए अब अभिक्रिया पे आ गया, अवक्षेपण अभिक्रिया से किस प्रकार का लवण प्राप्त होता है, विलेय कि अविलेय कि दोनों कि इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो अवक्षेपण प्रक्रिया होता है, देखिए कितना आसान प्रश्न पूछा जाता है। अवक्षेपण अभिक्रिया तो आप जानते हैं उसमें से क्या लवण प्राप्त होगा, अविलेय। क्यों प्राप्त होगा सर, ध्यान से समझेंगे, क्योंकि जो अवक्षेप जिस अभिक्रिया में बनता है, जिस रासायनिक अभिक्रिया में अवक्षेप का निर्माण होता है उसे ही तो हम अवक्षेपण अभिक्रिया कहते हैं। काफी शानदार, ध्यान से समझ लीजिए, यहाँ पे विस्तार से केमिस्ट्री है। अवक्षेप बनेगा तो उसे अवक्षेपण अभिक्रिया, और अवक्षेप किसे कहते हैं, वैसे पदार्थ जो जल में विलेय नहीं हो, जो जल में अविलेय हो, तो अवक्षेप कैसा बनेगा, अविलेय ही बनेगा। जल में अविलेय पदार्थ को क्या कहते हैं, अवक्षेप, और अवक्षेप बनेगा तो अब अवक्षेपण, और चूंकि अवक्षेप जल में अविलेय होता है इसलिए अवक्षेपण में जो भी लवण बनेगा वो अविलेय ही होगा। तो ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही आंसर आपको कर देना है। अब चलिए आपके मन में प्रश्न आएगा अवक्षेपण अभिक्रिया क्या है, तो एक अभिक्रिया आप पढ़े होंगे, द्विविस्थापन अभिक्रिया। याद कीजिए, यहाँ पे मैं लिख रहा हूं द्विविस्थापन अभिक्रिया का नाम आप सुने होंगे, इसी को कहते हैं, इसी में आता है अवक्षेपण अभिक्रिया, इसी में अवक्षेप बनता है। अगर उदाहरण की हम लोग बात कर लें तो यहाँ पे मैं इसको मिटा के आपको उदाहरण भी समझा दे रहा हूँ, ध्यान से समझ लीजिएगा, ताकि केमिस्ट्री है इसमें कुछ भी रटना नहीं चाहिए आपको। इसमें देखिए जितना ही आप याद रखेंगे, दो मार्क्स वाले में भी आप पूरा केमिस्ट्री में जो है रिएक्शन का उदाहरण देंगे उतना ही आपका शानदार अंक मिलता है। तो द्विविस्थापन अभिक्रिया में आता है अवक्षेपण अभिक्रिया, अविलेय इसके लवण प्राप्त होते हैं, क्योंकि मैंने बता दिया अवक्षेप वो ऐसे पदार्थ होते हैं जो जल में अविलेय अर्थात जल में घुलनशील नहीं होते। तो जैसे द्विविस्थापन अभिक्रिया का उदाहरण कई बार ये भी प्रश्न आता है, इसलिए मैं बता रहा हूँ। कितना बार ऐसे देखिएगा पूछेगा कि N N A two S O four plus में B A C L two और यहाँ पे इसका प्रोडक्ट क्या बनता है, तो उत्पाद हो गया, प्रोडक्ट क्या बनता है, तो कहिएगा B A S O four plus N A C L बनता है। तो ये पूछता है कि किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो द्विविस्थापन अभिक्रिया या अवक्षेपण अभिक्रिया है, और इसमें जो लवण प्राप्त हुए हैं अवक्षेप हैं वो अविलेय हैं। चलिए डिटेल में आप समझ चुके हैं। उनतीस नंबर प्रश्न कह रहा है आपसे बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम। देखिए कितना महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार रिपीट किया गया है प्रश्न, जल्दी से बताएंगे सभी विद्यार्थी। बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम बिल्कुल विस्तार से हम लोग समझेंगे, केमिस्ट्री में आपको कोई दिक्कत नहीं होगा।
बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम आप पढ़े हुए हैं नहीं पढ़े हो, पूरा जो भी मैं बता रहा हूं इतना आप लिख लीजिएगा, कॉपी तैयार कर रहे होंगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या होगा, ऑप्शंस आपके सामने है। जो भी विद्यार्थी कह रहे हैं कि गुरुजी इसका सही आंसर है option B sodium hydrogen carbonate, आपका चला आंसर बिल्कुल सही है। बेकिंग सोडा का मतलब आप समझ रहे हैं, बेकिंग सोडा का मतलब क्या होगा, खाने वाला सोडा। खाने वाला सोडा को हम लोग क्या बोलते हैं, बेकिंग सोडा। ध्यान से समझिएगा, ये प्रश्न कई बार पूछा गया है। और इसका इसी का नाम है सोडियम बाइकार्बोनेट। यहाँ पे देखिए सिर्फ कार्बोनेट था, सोडियम इसमें क्या लगा देंगे, बाइकार्बोनेट, तो इसी का नाम होगा, या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, दोनों इसका नाम है। क्यों है सर? क्योंकि इसका सूत्र होता है N A H C O three। Clear आपको समझना है, N A H C O three इसका सूत्र होता है और इसका नाम है सोडियम बाइकार्बोनेट या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, इसीलिए ऑप्शन बी। और बेकिंग सोडा को हम लोग खाने वाले सोडा के नाम से भी जानते हैं। अब आपके मन में प्रश्न आएगा कैसे बनता है, तो यहाँ पे देख लीजिए मैं लिख दे रहा हूँ पूरा, N A C L plus H two O plus, देखिए मैं ऊपर नीचे लिखूंगा लेकिन आपको क्रम से लिखना है, कॉपी तैयार कर लीजिए, C O two plus N H three मिलाते हैं तो क्या प्राप्त होता है, तो प्रोडक्ट बनता है N H four C L, ammonium chloride N H four C L और प्लस में N A H C O three sodium bicarbonate. Clear समझना है, एन ए सी एल है, एच टू है, C O two, N H three को मिलाते हैं तो एन एच फोर सी एल और आपका अमोनियम क्लोराइड और N A H C O three अर्थात कि आपका सोडियम बाइकार्बोनेट प्राप्त होता है। बहुत बार पूछता है कि बेकिंग सोडा कैसे बनता है, सूत्र लिखिए, तो पूरा मैं आपको डिटेल में समझा दिया। आगे बढ़ेंगे सर, बात करते हैं तीस नंबर प्रश्न की। कह रहा है आपसे अयस्क से धातु के निष्कर्षण तथा उसका परिष्करण कर उपयोगी ब, उपयोगी बनाने के प्रक्रम को क्या कहते हैं। ये सीधे सीधे बुक से प्रश्न है, पूरे मैं विस्तार में समझा रहा हूं ताकि कोई भी आपको दिक्कत नहीं हो, इसके आसपास प्रश्न आए तभी आपको नहीं छोड़ना है। तो अयस्क से धातु के निष्कर्षण तथा उसके परिष्करण कर उपयोगी बनाने के प्रक्रम को क्या कहते हैं गुरुजी, तो इसे कहते हैं धातु कर्म। ये तो मेटालर्जी आप पढ़े होंगे तो ऑप्शन बी हो जाएगा, काफी आसान प्रश्न था। चलिए आगे बढ़ते हैं, इकतीस नंबर प्रश्न कह रहा है आपसे कि साग सब्जी को विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस अभिक्रिया का उदाहरण है। साग सब्जी का विघटित होकर कंपोस्ट बनना सीधे सीधे एनसीईआरटी का प्रश्न है, ये सभी प्रश्न हर साल पूछे जाते रहे हैं। तो इकतीस नंबर प्रश्न का अगर आपको नहीं मालूम होगा तो याद करेंगे ऊष्माक्षेपी, काफी शानदार, क्या बोलते हैं इसे, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया या ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया का उदाहरण पूछेगा तो आप लिख सकते हैं साग सब्जी को विघटित होकर कंपोस्ट बनना। चलिए काफी शानदार, आगे बढ़ते हैं बत्तीस नंबर प्रश्न, अंत तक बने रहिए, आपके साइंस की तैयारी भी शानदार होगा। Bihar topper series में सभी विषय की तैयारी कराया जाएगा। कह निम्न में कौन सा उत्पाद लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर बनता है। आपको बताना है कि लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर इसमें से कौन सा उत्पाद बनेगा, तो लेड नाइट्रेट है तो NO2 और O2 दोनों मिलता है, ये भी अभिक्रिया है, तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी सही आंसर कर देंगे बत्तीस का। काफी शानदार, आगे बढ़ते हैं। चलिए तैंतीस नंबर प्रश्न भी काफी भी आई है, ये भी प्रश्न बहुत बार पूछा जाता रहा है, तो इस प्रश्न का आंसर देने का सभी विद्यार्थी प्रयास करेंगे कि इस प्रश्न का सही आंसर क्या होगा। निम्न में से कौन सही है, कौन सूत्र यहाँ पे सही है। यहाँ पे देखिए डी वाला ऑप्शन यहाँ पे है, ध्यान से देख लीजिएगा, इसमें से कौन सा सूत्र सही है, यही चार ऑप्शन है, आपको बताना है। तो जो भी विद्यार्थी कह रहे हैं कि सर इसका ऑप्शन बी टिक कर दीजिए, काफी शानदार, option B N A two C O three ten H two O सही है। चलिए इसके बारे में भी कुछ जानकारी लेते हैं। N A two C O three ten H two क्या है बताइए, इसका नाम क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे हमको दोनों सोडा से प्रश्न आ गया, यहाँ पे बेकिंग सोडा के बारे में पूरा मैं यहाँ पे बता दिया हूँ कैसे बनता है, क्या नाम है इसका। अब यहाँ पे देखिए जो N A two C O three हम लोगों को मिला है, इसके बारे में भी पूरा विस्तार से समझ लेते हैं, क्योंकि दो तरह के सोडा से प्रश्न आते हैं। तो अब आप समझ गए होंगे N A two C O three ten H two O क्या है, ये है धोने का सोडा, वो था खाने वाला सोडा, ये है धोने वाला सोडा या धोने का सोडा के नाम से इसे जानते हैं N A two C O three ten H two O को। रासायनिक नाम क्या है सर, ध्यान से सभी विद्यार्थी समझेंगे। इसका रासायनिक नाम जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। जो भी प्रश्न पूछा जाए आपको कमेंट में आंसर देना चाहिए, ताकि इससे आपको भी लगेगा कि आप ऑफलाइन क्लास में क्लासेज कर रहे हैं। तो इसका रासायनिक नाम जल्दी से बताइएगा, नहीं मालूम होगा तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूं, यहां से याद करते चलिएगा। इसका रासायनिक नाम क्या है सर, ये भी कई बार पूछा जाता है। तो N A two C O three को बोलते हैं, इसका रासायनिक सूत्र हो गया धोने के सोडा का, और इसका रासायनिक नाम है सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट, याद रखेंगे सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट। चलिए आगे बढ़ते हैं, चौंतीस नंबर प्रश्न की बात करेंगे। चौंतीस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में कौन बीजातीय यौगिक है? ये प्रश्न भी काफी बार पूछा गया है। निम्नलिखित में कौन बीजातीय यौगिक है, प्रश्न यही आपसे पूछ रहा है। तो इस प्रश्न का सही आंसर देने का प्रयास कीजिए। सभी विद्यार्थी तूफान मचाते हुए इस प्रश्न का सही आंसर कमेंट करने का प्रयास करेंगे कि चौंतीस का सही आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में कौन बीजातीय यौगिक है। डेली सेवन पी एम पे क्लास ज्वाइन कीजिए और टेस्ट सीरीज तो आप A r carrier point dot in जो वेबसाइट है, A R career point dot in website, वहां पे डेली विजिट कीजिए। वहां पे साइंस के सभी चैप्टर का मैं ऑब्जेक्टिव आपके लिए लिख दिया हूं, वहां से साइंस की तैयारी कर सकते हैं। सभी विषय का टेस्ट सीरीज वहां पे अपडेट किया जा रहा है, साइंस का, सोशल साइंस, मैथ, सभी विषय का, हिंदी का भी। तो वहां से जाकर डेली फ्री टेस्ट है और आपका लाइव टेस्ट है वहां पे, और उससे आपकी तैयारी की भी पता चलेगा। और जब भी मन करे तो वहां से जाकर टेस्ट दे सकते हैं, खुद को परख सकते हैं कि आपकी तैयारी किस स्तर की है, कितना प्रश्न आप सही सही जवाब दे पाते हैं। तो पूरा 2023 के लिए नया नया अपडेट किया जा रहा है इस साल के एग्जाम के सिर्फ संभावित प्रश्न। तो A R career point dot in website पर जाइएगा और वहां से जाकर आप टेस्ट सीरीज वाले सेक्शन में मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2023 टेस्ट जो लिखा होगा उसी पर क्लिक करके आप टेस्ट देंगे। चलिए करा निम्नलिखित में कौन बीजातीय यौगिक है, इसे बताइएगा। तो काफी विद्यार्थी मैं देख रहा हूं ऑप्शन डी कमेंट कर दिए हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस। मैं देखता हूं यहां से काफी विद्यार्थी क्लास खत्म होने के बाद जाकर A R career point dot in website पे जाकर टेस्ट देते हैं। तो जो भी मैं बता रहा हूं उतना काम करते रहिए, आपका शानदार रिजल्ट आ जाएगा, क्योंकि आप ही के लिए वो सभी टेस्ट सीरीज सभी क्लासेज चल रहा है, ताकि आप इसका पढ़कर फ्री में, आपके पास कुछ भी रुपया नहीं है तभी आप पढ़ के फ्री में अच्छा स्कोर कर सकते हैं। चलिए पैंतीस नंबर प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से पीएच का कौन सा मान क्षारक विलयन का मान देता है। पीएच का कौन सा मान क्षारक विलयन का मान देता है गुरुजी, प्रश्न यही पूछा जा रहा है। तो तेरह बउआ टाइप प्रश्न है। आप पीएच स्केल पढ़े होंगे, पीएच स्केल के बारे में आप जानते हैं। पीएच स्केल में क्या होता है, हम लोग पढ़ते हैं जो सात से कम है, जो सात है वो उदासीन हो जाएगा, सात से कम जैसे दो छह था वो आपका क्या होता है अम्लीय, सात से अधिक तो क्षारीय, तो क्षारक का मान कौन देगा, एक ही सात से ज्यादा है तो डी। क्लियर समझना है, सात उदासीन, सात से कम अम्लीय, सात से ज्यादा क्षारीय। अब देखिए आ गया छत्तीस नंबर प्रश्न, ये भी प्रश्न काफी शानदार है, कई बार पूछा गया है, जल्दी जल्दी सभी विद्यार्थी इसका आंसर देने का प्रयास करेंगे। कह रहे सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर यह वियोजित होकर सोडियम ऑक्साइड बनाता है, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर यह वियोजित होकर सोडियम ऑक्साइड बनाता है, इस प्रक्रिया को क्लोरोक्षार अभिक्रिया कहते हैं। अम्ल क्षारक लवण में है, तो ऑप्शन ए गुरुजी इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। क्या हो गया, ऑप्शन ए। क्लियर आपको समझना है, कोई कंफ्यूजन नहीं रखना है। चलिए क्लोरोक्षार अभिक्रिया के बारे में और कुछ हम लोग आपको जानकारी दे दूं क्लोरोक्षार अभिक्रिया के बारे में। तो जो हम लोग सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH, क्या मैंने बोला, सोडियम हाइड्रोक्साइड, यहाँ पे ध्यान से समझने का प्रयास कीजिए, अभिक्रिया काफी बार पूछा जाता है। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड का जो आप निर्माण पढ़े होंगे उसी में क्लोरोक्षार अभिक्रिया आता है, क्योंकि इसमें क्षार NaOH बनता है और क्लोर Cl2 बनता है। कैसे बनता है वो भी मैं आपको समझा दे रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे जगह है, यहीं पे है, यहीं पे मैं लिख दे रहा हूँ, ध्यान से देखिए। NaCl अभिक्रिया पूरा आपको समझ के रखना है। H2O अगर हम मिलाएंगे, यहाँ पे पूरा प्रोडक्ट है, मैं ऊपर नीचे लिख रहा हूँ, आप समझ पा रहे हैं, क्योंकि आपको एक ही स्क्रीन पे हम लोग को सभी चीज लिखना होता है, इसलिए ऐसे लिखना पड़ जाता है। तो NaCl plus H2O जब मिलाते हैं तो क्या बनता है, बनता है NaOH plus Cl2 plus H2, यही तो बनता है। तो NaOH जो बना यही तो क्षार है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, और Cl2 जो क्लोरीन बना यही तो क्लोर है, तो यही हो गया क्लोर प्लस क्षार मिलके क्या बन गया, क्लोरोक्षार अभिक्रिया। चलिए काफी शानदार डिटेल में आप समझ चुके हैं, ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं सैंतीस नंबर प्रश्न कह रहा है कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव होता है। धातु अधातु के अपवाद से प्रश्न आ रहा है, कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव है, तो यहाँ पे इंग्लिश में सेट हो चुका है, चलिए कोई बात नहीं। ब्रोमीन, क्या लिखा है, ब्रोमीन लिखा है यहाँ पे, तो ऑप्शन यही तो होता है। तीस नंबर प्रश्न कह रहा है सीसा और टीन की मिश्र धातु को कहते हैं। सीसा और टीन की मिश्र धातु को क्या कहते हैं, जल्दी से सभी विद्यार्थी आंसर देने का प्रयास करेंगे। तो सीसा और टीन के मिश्र धातु को जो भी विद्यार्थी कह रहे हैं कि सर अड़तीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सोल्डर कहते हैं, आपका आंसर बिल्कुल सही है। सीसा मतलब पीबी आप समझ रहे हैं, और टीन मतलब तो एस एन टीन, तो पीबी कितना मिलाया जाता है इसमें, मिश्र धातु, धातु धातु में जानते हैं हम लोग मिश्र धातु पढ़ते हैं, वही है पचास प्रतिशत, ये भी कितना मिलाया जाता है पचास प्रतिशत। देखिए पीबी प्लस एस एन ये पचास पचास प्रतिशत मिलाया जाता है तो बनता है सोल्डर, या इसे आप क्या बोलते हैं टांका। सोल्डर या टांका पूछेगा, दोनों बात सेम है, जो भी मैं लिखा रहा हूं उसे लिखते चलिएगा। टांका भी पूछेगा तो वो भी बिल्कुल सेम बात है, पीबी और एस एन पचास पचास प्रतिशत मिलाते हैं तो सोल्डर बनता है। चलिए थर्टी नाइन नंबर प्रश्न कह रहा है आपसे निम्नलिखित में से किसे चाकू से काटा जा सकता है? तो बउआ टाइप प्रश्न है, लिथियम को। ए इसका सही आंसर हो जाएगा। A r carrier point dot in website पे आप जाकर टेस्ट दीजिएगा, A r carrier point dot in आप सर्च कीजिएगा, आसानी से मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है इसी रूप में आपको सर्च करना है। और वहाँ पे भी नीचे कमेंट बॉक्स है, वहाँ बताइएगा कि आपका कुल कितना प्रश्न सही हो रहा है, और आगे वहीं पे जाके बताइएगा कि किस किस विषय का आप टेस्ट सीरीज आपको नहीं मिल रहा है, तो उसकी भी मैं आपको जानकारी दे दूंगा। तो यहाँ पे क्या हो गया, लिथियम। आगे बढ़ते हैं चालीस नंबर प्रश्न कह रहा है आपसे कि एथिलीन में कार्बन कार्बन के बीच दो आबंध मौजूद हैं जिनमें, एथिलीन में कार्बन कार्बन के बीच दो आबंध मौजूद है जिनमें क्या है, ऑप्शंस आपके सामने है, एक सिग्मा एक पाई आबंध, दोनों सिग्मा दोनों पाई आबंध, दोनों इलेक्ट्रोवैलेंट आबंध। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एक सिग्मा एवं एक पाई आबंध। तो ऑप्शन ए सही आंसर कर देंगे चालीस का। आज के क्लास को मैं यहीं पे रुक रहा हूं क्योंकि काफी विस्तार से हम लोग चर्चा कर लिए, काफी समय हम लोग ले लिया, लेकिन इससे कोई बात नहीं है, परीक्षा में समय तो आपको ये नहीं कि सिर्फ आपको ये आंसर टिक करना है, क्यों होता है साइंस सबसे जरूरी है जानना, क्यों सर इसका आंसर यही क्यों होगा। साइंस और मैथ में, सोशल साइंस हिंदी संस्कृत उसमें तो आप याद किए हैं तो सीधे सीधे आंसर टिक करेंगे, इसलिए हम लोग को समय लगा। आपको उम्मीद कर रहा हूँ आप डिटेल में समझेंगे, कुछ नया चीज आपको जानकारी मिला होगा। तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि चालीस में से आपका कुल कितना प्रश्न सही हुआ है। A r carrier point dot in website पर जाकर टेस्ट में भाग लीजिए, आपके लिए वहां पे भी टेस्ट सीरीज डेली अपडेट किया जा रहा है, डेली काफी टेस्ट सीरीज अभी लाइव हो चुका है, तो जाकर टेस्ट दीजिए। और नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे तो इसके आगे के जो भी प्रश्न है इसको चर्चा करके इसको समाप्त करेंगे, फिर सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव पर्याप्त क्लास आएगा। तो फिर कल मिलेंगे सेवन पी एम पे, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।